Hello everyone, study today with Biplab YouTube channel में स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे कक्षा 10 के अम्ल क्षारक एवं लवण चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्प करेगा। किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं आपको पता चलेगा, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। आज हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रथम क्वेश्चन को देखिए, खट्टा खाद्य पदार्थ में होता है अम्ल क्षारक एक एवं दो दोनों इनमें से कोई नहीं। खट्टा खाद्य पदार्थ में होता है अम्ल। अम्ल का पीएच वैल्यू होता है, इसको याद रखिएगा जो कि एग्जाम में पूछता है। अम्ल का पीएच वैल्यू होता है सात से कम, पीएच वैल्यू होता है अम्ल का सात से कम, इसको याद रखिएगा। और इसको भी याद रखिएगा, अम्ल जल में हाइड्रोजन आयन H plus मतलब हाइड्रोजन धनायन आयन देता है और क्षारक को उदासीन कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, कड़वा स्वाद वाले भोजन में होता है। कड़वा स्वाद वाले भोजन में अम्ल होता है, क्षारक होता है, क्या होता है? क्षारक होता है, इसको याद रखिएगा। और क्षारक का पीएच वैल्यू सात से अधिक होता है। पीएच वैल्यू पूछता है एग्जाम में, क्षारक का कितना होता है? सात से अधिक होता है, याद रखिएगा सात से अधिक होता है। और इसको भी याद रखिएगा, जल में हाइड्रोक्साइड आयन मतलब OH ऋणायन देता है क्षारक, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। शरीर की अम्लता को दूर करने के लिए उपयोग करते हैं। शरीर की अम्लता को दूर करने के लिए क्या उपयोग करते हैं? नींबू पानी, सिरका, बेकिंग सोडा का विलयन, चीनी नींबू पानी। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, मतलब बेकिंग सोडा का विलयन। बेकिंग सोडा का विलयन यूज करते हैं शरीर की अम्लता को दूर करने के लिए। और एग्जाम में पूछता है बेकिंग सोडा का जो केमिकल फॉर्मूला होता है, इसको याद रखिएगा N A sodium hydrox sodium bicarbonate होता है, N A H C O three sodium bicarbonate होता है, इसको याद रखिएगा N A H C O three sodium bicarbonate baking soda का जो केमिकल फॉर्मूला होता है। और इसको भी याद रखिएगा, जो सिरका होता है, सिरका मतलब C H three C O O H होता है, इसको भी याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number three baking soda. Next question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, एक विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, वह विलयन है। नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, ऑप्शन को देखिए, उदासीन, अम्लीय, क्षारीय। इसका सही आंसर हो जाएगा अम्लीय। अम्लीय जो अम्ल होता है, अम्ल वह पदार्थ जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है और जल में हाइड्रोजन आयन H plus ion देता है, इसको याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अम्लीय। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और इसको भी याद रखिएगा, अम्लीय का जो पीएच वैल्यू होता है वो सात से कम होता है और अम्ल क्षारक को उदासीन कर देता है। और क्षारक जो क्षारीय जो क्षारीय नेचर का होता है वो उसका पीएच वैल्यू होता है सात से अधिक, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिटमस विलयन बैंगनी रंजक होता है जिसे प्राप्त किया जाता है। याद रखिएगा जो लिटमस विलयन होता है वो बैंगनी रंग का होता है, ठीक है, और कहां से प्राप्त किया जाता है? सलगम से, लाइकेन से, ये लीचन लिखा हुआ है या फिर लाइकेन, लाइकेन भी पढ़ा जाता है, इसको याद रखिएगा। हल्दी से, इसका सही आंसर हो जाएगा लाइकेन हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, इसका सही आंसर हो जाएगा लाइकेन। याद रखिएगा जो लिटमस होता है, लिटमस विलयन बैंगनी रंग का एक रंजक होता है और थेलोफाइटा ग्रुप से बिलोंग करता है, इसको भी याद रखिएगा। थेलोफाइटा समूह के लाइकेन जो होता है पौधे से प्राप्त किया जाता है, लाइकेन पौधे से प्राप्त किया जाता है, याद रखिएगा। थेलोफाइटा समूह के लाइकेन पौधे से प्राप्त किया जाता है, कौन? लिटमस, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और इसको भी याद रखिएगा जो लाइकेन होता है शैवाल और कवक का मिश्रण होता है, प्राकृतिक सूचक होता है, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, एक विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, लाल को नीला कर देता है, कौन करता है? क्षारीय करता है, याद रखिएगा, क्षारीय करता है। और इसको भी याद रखिएगा जो क्षारक होता है जल में, जल में ओ एच माइनस देता है, इसको याद रखिएगा। जल में हाइड्रोक्साइड आयन ऋणायन देता है, ठीक है, ओ एच माइनस देता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, और क्षारीय का पीएच वैल्यू होता है सात से अधिक और उदासीन का पीएच वैल्यू होता है सात के बराबर। प्राकृतिक सूचक है, प्राकृतिक सूचक है लिटमस, इसका सही आंसर हो जाएगा लिटमस। और मिथाइल ऑरेंज फिनोल्फथेलिन ये होता है सिंथेटिक, मिथाइल ऑरेंज और फिनोल्फथेलिन ये होता है सिंथेटिक, संश्लेषित होता है। और लिटमस होता है प्राकृतिक सूचक, इसको याद रखिएगा। लिटमस थेलोफाइटा ग्रुप से बिलोंग करता है, इसको याद रखिएगा। और लिटमस विलयन बैंगनी रंग का एक रंजक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, प्राकृतिक सूचक नहीं है, प्राकृतिक सूचक नहीं है, लिटमस एक प्राकृतिक सूचक है, हल्दी भी प्राकृतिक है, मिथाइल ऑरेंज ये सिंथेटिक होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, संश्लेषित सूचक है मतलब जो सिंथेटिक होता है, मिथाइल ऑरेंज और फिनोल्फथेलिन ये दोनों होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, सिंथेटिक होगा मिथाइल ऑरेंज और फिनोल्फथेलिन। और इसको भी याद रखिएगा, प्राकृतिक सूचक क्या होता है, जैसे लाइकेन हो गया, ठीक है, जो लिटमस विलयन बैंगनी रंग का एक रंजक होता है, ठीक है, लाइकेन हो गया, ये प्राकृतिक सूचक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंधीय सूचक प्याज अपने गंध में परिवर्तन लाता है। गंधीय सूचक अम्ल की उपस्थिति में, क्षारक की उपस्थिति में, एक एवं दो दोनों में, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, क्षारक की उपस्थिति में। गंधीय सूचक होता है प्याज, जो कि ऑलफैक्ट्री होता है, याद रखिएगा ऑलफैक्ट्री, ऑलफैक्ट्री, ठीक है, गंधीय सूचक प्याज हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट देखिए, गंधीय सूचक है लिटमस, हल्दी, प्याज, इसका सही आंसर हो जाएगा प्याज। लिटमस एक प्राकृतिक सूचक है, याद रखिएगा, हल्दी भी एक प्राकृतिक सूचक है, प्याज, प्याज एक गंधीय सूचक है, ऑल फैक्ट्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लौंग का तेल किस प्रकार का सूचक है? प्राकृतिक, कृत्रिम, रंगीय, गंधीय, इसका सही आंसर हो जाएगा गंधीय, याद रखिएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा गंधीय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन लैक्टिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, लैक्टिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है दही, खट्टा दूध, चीनी, चाय, पानी, इसका सही आंसर होगा दही। लैक्टिक अम्ल बैक्टीरिया से, बैक्टीरिया के कारण होता है, ठीक है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया के कारण होता है, तो लैक्टिक अम्ल दूध में, दही में पाया जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हल्दी कैसा सूचक है? हल्दी एक प्राकृतिक सूचक है, याद रखिएगा, कृत्रिम नहीं, सिंथेटिक। सिंथेटिक अगर पूछता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा, अगर सिंथेटिक पूछता है क्वेश्चन में तो मिथाइल ऑरेंज और फिनोल्फथेलिन, और प्राकृतिक सूचक जैसे हल्दी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, मिथिल ऑरेंज का रंग अम्लीय विलयन में हो जाता है, लाल, पीला, नीला, नारंगी, इसका सही आंसर हो जाएगा लाल। मिथिल ऑरेंज का रंग अम्लीय विलयन में हो जाता है लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिनोल्फथेलिन का अपना रंग होता है, लाल होता है, नीला होता है, नारंगी होता है, रंगहीन होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा रंगहीन। और याद रखिएगा ये सिंथेटिक होता है, ठीक है, कृत्रिम होता है, मिथिल ऑरेंज और फिनोल्फथेलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र होता है, सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four होता है, याद रखिएगा H two S O four. और हम ऑप्शन को भी डिस्कस कर लेते हैं, H N O three, H N O three nitric acid होता है, H C L hydrochloric acid होता है, C H three C O O H होता है साइट्रिक एसिड, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साबुन विलयन से हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करने पर बुलबुले बनते हैं क्योंकि हाइड्रोजन गैस हवा से भारी होता है, ये रॉन्ग हो जाएगा। हाइड्रोजन गैस हवा से हल्का होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा option number two, hydrogen gas हवा से हल्का होता है। बलून में कौन सा गैस भरा जाता है? बलून में हीलियम गैस भरा जाता है। हाइड्रोजन गैस तो हल्का होता है क्योंकि हाइड्रोजन गैस हवा में रिएक्ट करता है, याद रखिएगा, तो हाइड्रोजन गैस हवा से हल्का होता है, इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, हाइड्रोजन गैस का जलना स्वत दहन है, विस्फोट दहन है, मंद दहन है, इनमें से कोई नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा विस्फोट दहन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिंक एवं सोडियम हाइड्रोक्साइड के बीच की अभिक्रिया से बने लवण के विलयन का नाम है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू सोडियम जिंकेट। इसका सही आंसर हो जाएगा सोडियम जिंकेट। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, जो कि आपको बहुत ही हेल्प करेगा। किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।